Everyone, welcome back to Ninjaprep. तो आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Generalized coordinate पार्ट 2। इसके पहले हमने Generalized coordinate part 1 किया था, जिसके अंदर हमने ये देखा था जनरलाइज्ड डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जनरलाइज्ड वेलोसिटी क्या होती है, जनरलाइज्ड एक्सेलरेशन क्या होता है। तो ये जो लेक्चर है वो केवल उन्हीं लोगों को समझ में आएगा जिन्होंने इसके पहले वाला लेक्चर देखा हुआ है, क्योंकि इसमें जो कुछ टर्म्स मैं यूज़ करूंगा वो पिछले वाले लेक्चर की यूज़ करूंगा। तो जिन भी लोगों ने इसके पहले वाला लेक्चर नहीं देखा है वो लेक्चर देख लें, उसका लिंक मैंने आई बटन में भी दे दिया है ऊपर और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दे दिया है। तो आज के लेक्चर में Generalized coordinates पार्ट 2 जिसका नाम है, इसके अंदर हम बात करने वाले हैं, हम तीन चीज़ों की बात करेंगे। पहले हम बात करेंगे kinetic energy in terms of generalised coordinate, kinetic energy in terms of generalized coordinate, in terms of generalized coordinate। फिर उसके बाद हम बात करेंगे जनरलाइज्ड मोमेंटम की, जनरलाइज्ड मोमेंटम की, एंड then उसके बाद थर्ड नंबर पे हम बात करेंगे जनरलाइज्ड फोर्स की, जनरलाइज्ड फोर्स की। और फिर नेक्स्ट लेक्चर से हम बात करेंगे लैग्रांजियन इक्वेशन किस तरह से बनेगी, डी'एलम्बर्ट प्रिंसिपल का क्या यूज़ होगा, फोर्स किस तरह से बनेगी। उसके बाद हम मेन कोर्स के अंदर आ जाएंगे। अच्छा, आपको मैं बता ही चुका हूँ कि 10 तारीख से मैं msc physics के लिए क्लासिकल मैकेनिक्स के बैचेस स्टार्ट कर रहा हूँ। कई लोगों की क्वेरीज आ रही है तो उनके मैंने रिप्लाई कर दिया है, जो क्या फ़ी रहेगी, क्या सिलेबस रहेगा, क्या सिलेबस कवरेज रहेगी। बाकी लोग जिनको भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है रिलेटेड टू बैच, तो वो अपने जो क्वेरीज़ है उनको जो व्हाट्सएप नंबर चल रहे हैं स्क्रीन के ऊपर उन पर व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, या अगर कॉल करना है आपको तो शाम को 6 से 7 में कॉल कर सकते हैं। लेक्चर को जो भी लोग देख रहे हैं प्लीज़ लाइक कर लीजिए एक बार। अगर ये लेक्चर आपके काम का भी नहीं है तो उन लोगों तक पहुंच जाएगा जिनके काम का है, और पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करके स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। तो kinetic energy in terms of generalised coordinate बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि काइनेटिक एनर्जी होती क्या है। तो काइनेटिक एनर्जी हम जानते हैं, हमेशा से पढ़ते आए हैं, हाफ mv square. इसको यहाँ पर मैं लिखूंगा टी से। काइनेटिक एनर्जी को मैं किससे लिखूंगा, टी से लिखूंगा। तो ये टी है, ये किसके बराबर हो गया, हाफ mv square के बराबर हो गया, है ना। वी जो है, वी यानी कि डिस्प्लेसमेंट का जो displacement, rate of change of displacement हो गया v, velocity. तो इस t को हम ऐसे भी लिख सकते हैं half m x dot square. X dot का मतलब हो गया dx upon dt। और अगर अब मैं इसको जनरलाइज्ड या फिर मैं इसको रेडियल कोऑर्डिनेट के फॉर्म में लिखूं तो t को मैं लिख सकता हूँ हाफ m r dot square. इस तरह से मैं इसको लिख सकता हूँ। यहाँ पर अब मैं इसको कोऑर्डिनेट की शक्ल देने की कोशिश करूँ, कोऑर्डिनेट की शक्ल देने की कोशिश करूँ, मतलब मैं इसको ऐसे भी लिखूँ अगर t बराबर हाफ m, इसको मैंने ऐसे लिख दिया, एक कोऑर्डिनेट ले लिया मैंने r I dot और डॉट प्रोडक्ट करा दिया आर जे डॉट से, इनका डॉट प्रोडक्ट करा दिया, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। और ये वेक्टर हो गया क्योंकि ये दोनों वेलोसिटी हो गए। अब हमने जब जनरलाइज्ड वेलोसिटी पढ़ी थी तो जनरलाइज्ड वेलोसिटी में हमने एक एक्सप्रेशन बनाया था। हमने एक एक्सप्रेशन क्या बनाया था, आर आई वेक्टर बनाया था, आर आई डॉट वेक्टर हमने बनाया था, आई बराबर 1 से लेकर एन तक del r upon del q I q I dot plus del r over del t। ये जो क्यू आई था इसको हमने क्या बोला था, इसको बोला था जनरलाइज्ड वेलोसिटी। मैं फिर कह रहा हूँ कि ये जो लेक्चर है ये केवल उन्हीं लोगों को समझ में आएगा जिन्होंने इसके पहले वाला लेक्चर देखा हुआ है, क्योंकि अब चीज़ें जुड़ने चालू हो गई हैं, जुड़ना चालू हो गई है, तो आप बीच में से उठा के देखोगे तो आपको केवल तभी समझ में आ सकता है, या तो आपको पहले से पता हो चीज़ें या फिर आपने पहले वाली चीज़ें देखी हुई हो। तो ये जो टर्म है ये कौन सा हो गया, जनरलाइज वेलोसिटी। तो इसी तरह से मैं आर जे को जो है वो क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ जे बराबर 1 से n del r upon del q j, और यहाँ हो जाएगा q j dot plus del r over del t, ये बन जाएगा। ये दोनों वैल्यूज़ कहाँ रख दूँ, इस इक्वेशन के अंदर। मान लो ये इक्वेशन है मेरी फर्स्ट और इसको मैं दे दूँ सेकंड नाम और इसको दे दूँ थर्ड। तो from equation first second third, from equation first second and third. अच्छा, कई बच्चों के साथ बच्चे कहते हैं, ये कई स्टूडेंट का है कि मैं थोड़ा सा तेज़ पढ़ा देता हूँ, तो अगर आपको लोग लग रहा हो कि मैं बहुत तेज़ पढ़ा रहा हूँ तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, मैं उस चीज़ पे कंट्रोल करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ अब ये जो वैल्यू है आर आई और आर जे की, मैं इसको इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर दूँ, तो इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर दूँ तो क्या बनेगा, T equals to half m। R I की जगह रखूँगा तो क्या बनेगा, आई 1 से n d r over d q I, ये क्यू आई और ये डॉट है ऊपर है ना, plus del r upon del t। और फिर दूसरा वाला कौन सा है, जे 1 से लेकर एन तक del r upon del q j, और ये क्यू जे डॉट और ये del r upon del t। ठीक है, इसको मैंने कैपिटल पूरे ब्रैकेट में बंद कर दिया। अब इसको भाई आप मल्टीप्लाई कर दो, वही कैसे मल्टीप्लाई करोगे, वही ए एक्स प्लस बी और मान लो कोई टर्म है बी एक्स प्लस सी, जैसे इसको गुणा करते हो वैसे इसको गुणा कर दो आपस में, तो गुणा करोगे तो क्या बनेगा, हाफ एम। पहले इन दोनों को गुणा कर दूँ, क्या बनेगा, आई 1 से लेकर n j 1 से लेकर n, ये बना del R upon del Q I, एक बना del R upon del Q J, एक हो गया क्यू I dot और एक हो गया क्यू जे डॉट। एक टर्म तो ये बन गया। फिर दूसरा टर्म बना लेते हैं। अब ये इससे गुणा होगा, इससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, हाफ एम, ये आई बराबर 1 से एन, ये del R over del Q I और ये Q I dot del R over del T, ये बन गया। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो हाफ ये बन गया एम, ये जे बराबर 1 एन और ये del R over del Q J और ये क्यू जे डॉट और del R over del T, ठीक है, ये बन गया। अब एक टर्म बना लेंगे हम कौन सा, ये दोनों को गुणा करेंगे तो ये दोनों को करोगे तो हाफ एम, ये कितना बनेगा, समेशन आई बराबर 1 से एन, समेशन जे बराबर 1 से एन, ये हो गया del R over del T और स्क्वायर, ये टर्म्स बन गए, है ना। तो ये टर्म्स बन गए तो हमारे पास इन टर्म्स को कैसे करेंगे कि देखो ये वाला जो टर्म है ये वेलोसिटी के टर्म से इंडिपेंडेंट है, ये वाला, इन दोनों को मिलाकर एक कर सकते हैं, हाफ और हाफ कितना हो जाएगा 1, क्योंकि ये देखो सिमिलर है, यहाँ पर भी del R upon del R I Q I, ये क्यू जे है, यहाँ del R upon del T, तो ये जो दोनों टर्म है ये दोनों टर्म एक बन रहे हैं। तो इस पूरे टर्म को मैंने नाम दे दिया, इस वाले पूरे टर्म को, इसको नाम दे दिया मैंने T1, इसको नाम दे दिया मैंने T0 और इस वाले टर्म को मैंने नाम दे दिया T2। अब ये नाम मैंने क्यों दिया है वो मैं अभी बता रहा हूँ। इसको दे दिया T2। तो इसको मैंने T2 नाम क्यों बोला है, क्योंकि यहाँ पर जो दो वेलोसिटी के टर्म्स आ रहे हैं, दो वेलोसिटी के, तो एक तरह से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई वेलोसिटी में। यहाँ पर इस इक्वेशन में वेलोसिटी का एक टर्म आ रहा है और यहाँ पर भी इस इक्वेशन में वेलोसिटी का एक एक टर्म आ रहा है, तो ये दोनों मिलकर एक ही हो गए। तो ये जो है T1 नाम दे दिया और वो T1 है वो डिपेंड कर रहा है वेलोसिटी के लीनियर टर्म पर। ये क्वाड्रेटिक है, ये लीनियर है वेलोसिटी में और ये वेलोसिटी से इंडिपेंडेंट है। तो यानी कि T जो है उसको मैं लिख सकता हूँ T0 या T2 plus T1 plus T0। तो ये जो टर्म्स जितने भी आए, तो जैसे मैं यहाँ लिखूँ कि T2 is velocity dependent, T2 is dependent on velocity, dependent on velocity किस तरह से, क्वाड्रेटिकली, ठीक है। ये क्वाड्रेटिकली फॉर्म डिपेंड कर रहा है किस पर, T2 पर। कैसे कर रहा है, यहाँ पर वेलोसिटी के दो टर्म आए हुए हैं। इसी तरह से T1 जो है वो लीनियर है, T1 is linearly dependent on velocity, linearly dependent on Velocity, linearly dependent on velocity. और अगर मैं टी not की बात करूं तो टी not तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है, तो टी not क्या होगा, independent from velocity, independent from velocity. तो टी not क्या हो गया, वेलोसिटी से क्या हो गया, इंडिपेंडेंट हो गया। T2 is quadratically dependent on velocity, T1 is linearly dependent on velocity. Linearly क्यों है, क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी का एक टर्म है। कौन सी वेलोसिटी, Generalized velocity. ये जो वेलोसिटी है ये कौन सी है, जनरलाइज्ड वेलोसिटी। तो आप यहाँ पर अगर वेलोसिटी की जगह जनरलाइज्ड वेलोसिटी लिखेंगे वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो यहाँ पर ये इसको जनरलाइज्ड वेलोसिटी कर लो, ये जनरलाइज्ड हो गया, ये भी कौन सा हो जाएगा, जनरलाइज्ड, जनरलाइज्ड। यहाँ पर भी कौन सा हो जाएगा, जनरलाइज्ड। ठीक है, तो ये जो T2 है ये जनरलाइज्ड वेलोसिटी के क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है, T1 जो है वो लीनियर इक्वेशन बन रहा है और T0 जो है वो डिपेंड ही नहीं कर रहा। अगर अब हमने एक बार पढ़ा था दूसरे लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था स्क्लेरोनोमस। ठीक है, स्क्लेरोनोमस अगर हमारे पास कोऑर्डिनेट्स है, स्क्लेरोनोमस हमारे पास कोऑर्डिनेट्स हैं, तो फॉर स्क्लेरोनोमस कोऑर्डिनेट्स उसके केस में क्या होता है, टाइम को हम क्या कर देते हैं, एक्सप्लिट कर देते हैं। तो टाइम is explicit, तो टाइम is explicit हो गया तो उस केस में इस इक्वेशन में जहाँ जहाँ टाइम वाले टर्म्स होंगे वो जीरो हो जाएंगे। तो जीरो कौन कौन से हो जाएंगे, ये जो T1 है वो ख़त्म हो जाएगा, T0 जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसका मतलब T1 and T0 ये दोनों क्या हो जाएंगे, वैनिश हो जाएंगे। वैनिश का मतलब ये हट जाएंगे। तो जो तुम्हारी काइनेटिक एनर्जी बचेगी वो किसके बराबर बच जाएगी, केवल T2 के बराबर। और T2 जो है वो किसके बराबर है, वो बराबर है हाफ m I 1 से लेकर n तक और J 1 से लेकर n तक। और ये क्या लिखा, ये लिखा del R over del Q I, del R over del Q J, ये क्यू I dot और ये क्यू जे डॉट। तो ये जो हमारा एक्सप्रेशन बन गया ये बन गया किसका, kinetic energy in terms of generalise coordinate. तो ये क्या बन गया, kinetic energy in terms of generalise coordinates, generalise coordinates. ठीक है, kinetic energy in terms of generalise coordinate. यहाँ तक बात क्लियर। अब हमें निकालना है जनरलाइज मोमेंटम। तो जनरलाइज मोमेंटम हम कैसे निकालें उसकी बात कर लेते हैं। अब हमें निकालना है क्या, generalise momentum, Generalize momentum. तो जनरलाइज मोमेंटम हम कैसे निकालें भाई, एनर्जी जो है उसको हम लिख रहे हैं half m x dot square. तो अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन कर दूं x के रेस्पेक्ट में तो ये बना हाफ एम 2x dot, तो यहाँ 2 से 2 मर गया, ये क्या बन गया एम एक्स डॉट, यानी कि ये जो है ये क्या बन रहा है एक तरह से एम वी, और एम वी को हम क्या कहते हैं मोमेंटम, मोमेंटम। तो ये जो del T upon del x है ये किसके बराबर हो गया पी, पी का मतलब हो गया मोमेंटम। तो अगर मैं इसको जनरलाइज मोमेंटम बनाना चाहता हूँ तो फॉर जनरलाइज मोमेंटम, तो जनरलाइज मोमेंटम का मतलब क्या है, मेरे को जनरलाइज डिस्प्लेसमेंट से भाग लगाना पड़ेगा। तो यानी कि delta T upon delta Q I या क्यू जे बराबर क्या हो जाएगा पी आई या पी जे। तो ये क्या हो जाएगा जनरलाइज मोमेंटम। तो अब टी की वैल्यू हमारे पास है, टी की वैल्यू क्या है ये है, तो यहाँ पे क्यू आई कर दो या क्यू जे कर दो तो वो क्या बन जाएगा जनरलाइज मोमेंटम। जैसा कि मैं बना के बता देता हूँ आपको कि अगर मेरे को पी आई चाहिए तो मैंने क्या किया del upon del Q I, वो पूरी की पूरी वैल्यू 1/2 एम आई बराबर 1 से एन जे 1 से n del R upon del Q I del R upon del Q J, ये हो गया क्यू आई डॉट और ये हो गया क्यू जे डॉट। ये क्या बन गया, ये बन गया हमारा जनरलाइज मोमेंटम। ठीक है, ये क्या बन गया हमारा जनरलाइज मोमेंटम, जनरलाइज मोमेंटम। ठीक है, जनरलाइज मोमेंटम हो गया। आई के रेस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो यहाँ पर ये क्यू आई बच जाएगा, भाई एक्स की पावर 1 हो गई तो ये क्या हो जाएगा, ये d x upon d t हो गया। तो इसको d x upon d t को अगर डी के एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो वहाँ से इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा। तो इसको इस तरह से हम सॉल्व कर लेंगे, है ना। तो उसके बाद थर्ड जो बनाना है हमें, थर्ड बनाना है क्या, जनरलाइज फोर्स। तो जनरलाइज फोर्स बनाना है तो वो हम कैसे बनाएंगे वो देख लेते हैं। थर्ड हम बनाएंगे जनरलाइज फोर्स, जनरलाइज्ड फोर्स। तो जनरलाइज फोर्स बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी किसकी, वर्क की। तो वर्क डन जो है वो डिफाइन होता है, सिंस जो वर्क डन है उसको हम डिफाइन करते हैं डेल डब्ल्यू बराबर होता है एफ डॉट डेल आर। अब ये जो डेल आर है ये यहाँ पर क्या है, ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर जो हमने लिखा था फर्स्ट लेक्चर वाली बात ध्यान दिला रहा हूँ कि डेल आर जो हमने लिखा था फर्स्ट लेक्चर के अंदर जनरलाइज डिस्प्लेसमेंट जब हमने बनाए थे तो वहाँ पर इसकी वैल्यू आई थी I equals to 1 से लेकर n तक del R upon del Q I, और ये बना था del Q I curly I, क्या बना था, करली आई। तो डेल आर की जगह हम ये लिख सकते हैं, तो अगर ये लिख सकते हैं तो डेल डब्लू ये किसके बराबर हो गया, एफ, ठीक है, किसके बराबर हो गया, एफ आई, अगर हम बहुत सारे कोऑर्डिनेट्स की बात कर रहे हैं। और ये हो गया समेशन I equals to 1 से एन, ये हो गया del R upon del Q I, del R upon del Q I, और ये हो गया करली और क्यू आई। अब मैं इस एफ आई को ले लेता हूँ अंदर, एफ आई को अगर अंदर ले लूँ तो डेल डब्लू बराबर कितना हो गया, ये हो गया समेशन आई बराबर 1 से N F I del R upon del Q I, और ये जो है ये क्या हो गया, del Q I curly Q I. अब ये जो टर्म है ये वाला पूरा, ये वाला टर्म, इस पूरे टर्म को हम कैसे और लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखो कैसे, इसको एक बार लिख लोगे F x del R upon del Q one plus F y del R upon del Q y plus F x del R upon del Q z, है ना। तो ये जो पूरा का पूरा टर्म है इसको हम यहाँ पर नाम दे देंगे, कुछ भी नाम दे देंगे, मान लो इसको क्यू आई नाम दे दिया या कई बुक्स में इसको जी नाम दे देंगे। तो इस पूरे टर्म को हमने क्यू आई लिख दिया या जी लिख दिया। तो हेयर क्यू आई और जी, ये जो है इसको हमने लिखा एफ आई का डॉट प्रोडक्ट कराया किसके साथ, del R upon del Q I के साथ, ठीक है। ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा F one del R upon del Q one plus F2 del R upon del Q2 plus F3 del R upon del Q3। इसकी जगह आप Q x Q Y Q Z भी लिख सकते हो, तो ये इस तरह से बन जाएगा। तो ये जो है टर्म बना Q, इसको हम कहेंगे जनरलाइज फोर्स, ठीक है। ये जो टर्म है इसको हम क्या नाम देंगे, क्यू आई या जी, इसको हम क्या नाम देंगे, जनरलाइज फोर्स। क्या नाम देंगे, जनरलाइज फोर्स, ठीक है। तो हमारे पास जो वर्क डन की एक्सप्रेशन हो गई वो क्या हो गई, क्यू आई इंटू क्या था, करली क्यू आई, और इसको क्या लिख सकते हो, जी इंटू करली क्यू आई। अब ये कोई ज़रूरी नहीं है ये जो जनरलाइज फोर्स लिखा है इसकी डायमेंशन किसके अंदर हो, फोर्स की डायमेंशन ही हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है इसकी डायमेंशन वही हो जो फोर्स की डायमेंशन हो, ये डायमेंशन लेस भी हो सकता है। जैसा कि हमने बात की थी जनरलाइज कोऑर्डिनेट के केस में कि ये डायमेंशन लेस भी हो सकता है, इनकी डायमेंशन कुछ भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल यदि यहाँ पर ये डेल क्यू आई की डायमेंशन अगर लेंथ की डायमेंशन है, यानी कि मीटर है, सेंटीमीटर है, तो उस केस में ये जो जी है जिसको हम जनरलाइज फोर्स बोल रहे हैं, इसकी डायमेंशन फोर्स की डायमेंशन होगी, यानी कि न्यूटन डायन जो भी है वो होगी, क्योंकि हमें वर्क की डायमेंशन चाहिए। अगर ये जो डेल क्यू आई है इसकी डायमेंशन एंगल की डायमेंशन होती है, यानी कि ये रेडियन में होता है मान लो, तो उस केस में जो ये डेल जी बनेगा, इस जी की जो डायमेंशन होगी वो क्या होगी, टॉर्क की डायमेंशन होगी, है ना। इस जी की जो डायमेंशन है वो किसकी डायमेंशन होगी, टॉर्क की डायमेंशन होगी। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, it is not necessary कि जो जनरलाइज फोर्स की डायमेंशन है वो फोर्स की डायमेंशन हो, वो फोर्स की डायमेंशन हो भी सकती है, वो डायमेंशन लेस भी हो सकता है, या वो कुछ और भी डायमेंशन हो सकती है। कुल मिला के हमारे पास डायमेंशन एट लास्ट जो बननी चाहिए वो किसकी डायमेंशन बननी चाहिए, वर्क की डायमेंशन बननी चाहिए। ठीक है, तो ये था ऑल अबाउट Generalized coordinate. इसके पहले हमने पढ़े थे Generalized coordinate पार्ट 1 के अंदर हमने पढ़ा था जनरलाइज्ड डिस्प्लेसमेंट, फिर हमने पढ़ा था जनरलाइज्ड वेलोसिटी, फिर हमने पढ़ा जनरलाइज्ड एक्सेलरेशन। आज हमने पढ़ा Generalized coordinates के टर्म में काइनेटिक एनर्जी को, फिर हमने पढ़ा जनरलाइज्ड मोमेंटम को, और फिर लास्ट में हमने पढ़ा जनरलाइज्ड फोर्स को। तो अब हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया है कि जो Generalized coordinates हैं वो क्या होते हैं, जनरलाइज्ड और मोमेंटम, फोर्स, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, ये सब क्या होते हैं। अब हम इसके बाद बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल है वो क्या होता है, डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल के ऊपर क्वेश्चंस कैसे फ्रेम होते हैं। फिर हम बात करेंगे वर्चुअल वर्क क्या होता है, क्योंकि वो डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल में आ जाएगा। और then हमारे पास जो मेन कोर्स है लैग्रेंजियन इक्वेशन और उसके जो क्वेश्चंस हैं वो किस तरह से फ्रेम होते हैं, किस तरह से क्वेश्चंस पुट अप होते हैं। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। बैचेस के बारे में मैं बता चुका हूँ, 10 तारीख से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं ऑनलाइन। जिन लोगों को भी कोई क्वेरी है, कोई भी डाउट है, वो स्क्रीन पर चल रहे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज।